अटिच्य समुद्पाद यानि प्रिटcil समुद्पाद सद्सार या शब्द सार नाम रूप नाम रूप बहुत इंपॉटनेंट शब्द हैं इनका सार भी बहुत ज़्यादा इंपॉटनेंट है आपने गाना सुना होगा मेरा नाम करेगा रोशन मेरा जग में राज दुलारा ये जो राज दुलारा जग में नाम रोशन करेगा जो गाना बहुत पहले आया था नाम कैसे रोशन करेगा आपने नाम के बहुत सारे मुहाबरे सुने होंगे नाम पे कलंक लग गया, नाम पे बटा लग गया, नाम डुबो दिया, नाम उचा कर दिया, नाम रोशन कर दिया, नाम आगे बढ़ा दिया, नाम इसने कमा लिया, ये नाम पे धबा है, उसके तो नाम की महीमा है, उनका तो नाम चलता है, उनके तो नाम की साख है, उनके तो नाम ही काफी है। उनका तो नाम क्या लिया तवित खुस हो गई। अरे इसका तो नाम क्या लिया मूड़ी खराब हो गया। यार ये तो नाम पर धबा है। ये बहुत सारे नामों के मुहावरे आपने सुने होंगे। नाम नहीं आया। हम नाम का इस्तमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। हर एक वस्तू, हर एक चीज़ और हर एक मनुष्य से जब पैदा होता है तो उसका सबसे पहले नाम करन होता है क्योंकि बिना नाम के उसको पहचानना मुस्किल होता है। पुत्र का लेते हैं तो पुत्र के सारे गुण अबसुर्ड की छवी, उसका रूप, उसका रंग, उसकी चाल, उसकी ढाल, उसकी आवाज, उसकी वाइस, उसकी वीडियो, हर चीज़ वहां आ जाती है। अगर आप अपने किसी बहुत प्यारे का लेते हैं तो उसके गुण आ जाते हैं और किसी अगर बहुत दुश्मन का या जो आपको पसंद रही हैं अगर उसका नाम लेते हैं तो उसके जितने भी दुसकरम हैं वो सारे के सारे सामने आ जाते हैं। इसका मतलब यह है कि नाम उन सारे करेक्टर्स का जितने भी करेक्टर होते हैं जितने भी गुण या गुण होते हैं उनका एक संकेत है उनका एक कोड है ये कोड जैसे ही माइन में आता है वो सारी फिल्म सारी की सारी आडियो वीडियो खुल जाती है वो इस खुल जाती है इस तो सब्द हैं जिनके उपर भगमान बुद्ध ने सारी की सारी अभिधम पीतक यानि कि जो आर्टिफिशल इंटेलिजेंस के जो कंप्यूटरिंग के कोड है जो हुमन साइंस के कोड है और जो हुमन के यानि जो एक आदमी होता है उसके जो सरीर पूरा चलाता है सॉफ्ट एयर उसके कोड का नाम भी नाम उन्होंने रखा यानि कि मैं यहां बैठा हुआ हूँ सुधीर राज सिंग सुधीर राज सिंग की जितनी भी फाइले हैं जितना भी उसका code और decoding सरीर के अंदर है जिससे वो चलता है उस सारे decode और decoding का जो नाम है software है उसका नाम software है यानि human software का नाम रखा गया है और जो hardware है जितनी body है यानि कि जो मेरी जितना भी सरीर है जितना भी हाथ, पैर, मास है आँख, नाख, कान है उन सब hardware का रूप कहते हैं इसलिए ये नाम और रूप बहुत important है नाम का मतलब human software और रूप का मतलब human body या human hardware ये बिलकुल इसपस्ट है यहाँ जो नाम है क्योंकि भगनवान बुद्ध ने mostly काम नाम के उपर किया है नाम का कोई weight नहीं होता कोई बजन नहीं होता जैसे आपने देखा होगा अगर आपका नाम सपोज Alexander है तो Alexander नाम का कोई बजन नहीं मिलेगा आपको कहीं भी Alexander सिर्फ एक कोड है नाम है Alexander नाम की प्रवपर्टियां या सिकंदर नाम की प्रवपर्टियां बहुत सारी हो सकती है जो उसके गुण और अपगुण के साथ आती है इसी प्रकार जो computer होता है या mobile होता है उसके software में जो software होता है उसका चाहे वो candy है चाहे चोकलेट है चाहे वो sandwich है चाहे वो iOS है 1 है, 2 है, 3 है या Windows है या Linux है उनका कहीं weight और वजन नहीं होता उनके सिर्फ नाम होते हैं बागी code और decoding होती है ऐसे ही मनुस्ये के जितने भी गुण और अपगुण होते हैं उनका कहीं weight नहीं होता इसको चैतसिक बोलते हैं चैत का बोलते हैं या मन बोलते हैं यानि मन के गुण है ये जो नाम है ये चार चीजों से मिलके बना हुआ है जिसको चैत बोलेंगे चैतसिक या चित बोलेंगे चित नाम या मन यह सब एक ही बात है, इसको अगलिस में mind कहते हैं, यानी mind हो गया, चित हो गया, मन हो गया, इन सबको एक ही बात बोला चाता है। ये मुख्यत चार चीजों से मिलके बने हैं, एक वियाना जिसको विज्ञान बोलते हैं, एक इसको बोलते हैं संया यानि की संग्या, यानि की जो memory storage होती है body के अंदर उसको, एक वेदना बोलते हैं, वेदना का मतब है जो sensation body के अंदर आते हैं, उनको बोलते हैं या भाव जो का ही कोई weight नहीं होता ये सब code में होते हैं जो hardware यानी material के अंदर होता है दोनों एक दूर्स से जुड़े हुए हैं अगर सरीर होगा तो mind होगा अगर सरीर नहीं होगा तो mind नहीं होगा mind सरीर के साथ जुड़ा होता है जैसे hardware के बिना software बेकार है और software के बिना hardware बेकार है ऐसे ही मन के बिना रूप बेकार है और रूप के बिना मन बेकार है और ये कितने कमाल की बात है कि आज हम जो hardware software पढ़ते हैं उसको भगनवान बुद्ध ने, भगवाने, तथागत ने, सुकतों ने, बुद्ध ने लगबग 2600 साल पैसे decode कर दिया human की एक एक फाइल को decode किया और उन्होंने अपनी death की फाइल को hold कर दिया यानि death की फाइल उन्होंने जब खो ली अपनी तो उसको activate किया तो अपनी command से किया बुद्ध की सारी theory scientific है जैसे जैसे प्रतित्य समुत्पाद आगे पड़ेगा मैं आपको बताऊंगा ये प्रतित्य समुत्पाद में जो नाम रूपाद आएगा नाम रूपा जिक्र बार बार आएगा ये उसका definition है ये उसका सद्धसार है ये सतनामी, नामधारी और नामदेब और भी बहुत सारे ऐसे संत महाप्रूस हुएं जिनके आगे पीछे नाम लगे पड़े है ये सारे समुधाए जितने भी समुधाए हैं, जितने भी कमुनिटीज हैं ये सब वही पुराने नाम नाम वाली कमुनिटीज है ये नाम नाम इतना प्रम्यकुर सब्द रहा है कि लोग इसको अभिवादन में भी नाम नाम करके बोला करते थे और सत्थ नाम जो बोला जाता है सत्थ नाम वो आज भी इसी लिए हैं क्योंकि जो नाम है वो जो भगवान बुद्धने भगनवाद बुद्धने खुजा था, वो आज भी सत्य है और जब तक मनुसर रहेगा, तब तक वो सत्य ही रहेगा इसलिए सत्य नाम बोला जाता है सत्य नामी जो लोग हैं, वो आज भी सत्य नाम को करते हैं जो नाम देने की प्रंपरा है वो आज भी हजारों लोग इसको नाम ले के करते हैं वो ये भूल गए कि नाम बेसिकली क्या होता है क्या नहीं होता है क्योंकि धंब चला गया मगर नाम लेने की प्रंपरा नहीं भूले इसने नाम लेने की प्रंपरा बहुत प्रानी प्रंपरा प्राशीन प्रंपरा है जो आज भी कुछ छेत्रों में कुछ गुरुवों दोरा चलाई जाती है धन्यवाद क्राइबें अढये जोरा च्राई जोरा बिल्देिड झाल शपरा चलाई जाती है जो आजा है उन्यवाद की के लेवां ठींदेश in neános भराफ इंच साहरा है झाल झाल